हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपको बताऊँगा discount का ledger किस तरीके से बनाया जाता है Tally Prime में। तो सिंपल से तरीके से discount का ledger बनाना सीखते हैं। सबसे पहले आपको क्रिएट पे जाना है, क्रिएट पे जाने के बाद आपको ledger पे जाना है और यहाँ से आपको discount का ledger बनाना है। और यहीं से मैंने discount का ledger बना रखा है, तो सिंपली मैं आपको discount का ledger बना के दिखाता हूँ जो मेरा बना हुआ ledger है। मैं अल्टर में गया, अल्टर में जाने के बाद ledger पे फिर यहाँ पे मैं discount करूंगा। यहाँ पर देख लीजिए, नेम की जगह आपको discount डालना है, कितने परसेंट का discount डालना है वो भी आप एट द रेट करके पीछे नाम में डाल सकते हैं। हालांकि हमने discount डाला है क्योंकि कभी हमें ज़्यादा कभी कम discount देना पड़ता है, तो हम टैक्सेबल जो वैल्यू होता है उस पर कितना discount हमें देना है उस हिसाब से हम ये अपने आप ही कैलकुलेट कर लेगा। Discount के बाद यहाँ पर आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंस में डालना है क्योंकि discount जो होता है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है। उसके बाद यहाँ पे नोट एप्लीकेबल आपको करना है, यहाँ पर आपको discount नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे discount कर दीजिए या फिर आप नोट एप्लीकेबल कर दीजिए, वैसे तो नोट एप्लीकेबल ही मैंने कर रखा है। उसके बाद यहाँ पर मुझे क्या करना है, सिंपली क्या करना है, यहाँ पे मुझे करना है जो है वो जीएसटी करना है। जीएसटी करने के बाद यहाँ पर जो जीएसटी जो लगेगा वो discount पे भी, फिर उसके बाद यहाँ पर हमें गुड एंड सर्विसेज पे करना है क्लिक, फिर बेस ऑन वैल्यू नो, और फिर जब ये पूरा हो जाए सिंपली तो यहाँ से आपको सेव कर लेना है। कंट्रोल ए करके आप सेव कर लीजिए। इस तरीके से आपका discount का ledger है जो बन जाएगा। हम दिखाते हैं, देखिए हमारा discount का सेम इसी तरीके से ledger बना हुआ है। तो आपको discount का ledger बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो को देखिए और discount का ledger बनाइए।